वेल्कम गाइस वन्स अगेन आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट मिश्टर राज तो आज हम लेके आए है वर्ल्ड की टॉप फाइए साइन्स फिटिंग एन एक्शन ड्रामा फिल्म जिसमें आपको रोमांज के साथ साथ सस्पेंस और थ्रिलर भी देखने को मिल यह पांच मूवी ऐसी है जो आपने शायद इसकी कलपना पर नहीं की होगी इन सभी मूवी को हमने IMDb रेटिंग उसकी बॉक्स ओफिस कलेक्शन के हिसाब से टोफ फाइ में एंट्रे दी है और मैं बता दू कि अगर आपने यह मूवी नहीं देखी तो इन सभी मूवी की लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा जहां से आप डायरिक देख सकते हैं और साथ ही एक चोटा सा काम कर दीजिए वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राब दीजिए और बैल आइकन तो जरूर दबाएए ताकि आने वाले सब भी वीडियो की नोटिफिक स्टोरी कुछ ऐसी है कि एक लड़की है उसे रात को किसी के होने का एसास होता है उसको बार बार किसी की आवाज सुनाई देती है पर उसे समझनी आता कि आखिर यह कौन है और क्या है ये मूवी बहुत ही इंट्रेस्टिंग है जो आपको बोर नहीं होने देगी और आपको मूवी में एक के बाद एक सस्पेंस मिलते जाएंगे ये मूवी 2012 में रिलिज हुई थी IMDB रेटिंग पर इस मूवी को 10 में से 5.60 रेटिंग मिली है और इस मूवी का टोटल बजेट 6-10 मिलियन डॉलर तक था और बॉक्स ओफिस कलेक्शन में इस मूवी ने 44.1 मिलियन डॉ करके वर्ल की टॉफ 5 मूवी में नंबर 5 पे अपना स्थान ले लिया है इसके बाद नंबर 4 पे है 24 Hours of Live ये मूवी एक्शन और ड्रामा से भरपूर है इस मूवी में दिखाया गया है कि एक आदमी का मडर हो जाता है पर उसे कुछ टेक्नोलोजी की मदद से 24 Hours के लिए उ आपको भर भर के देखने को मिलेंगे और ये मूवी तो आपको जरूर देखने चाहिए इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है आप जहां से डारिक देख सकते है ये मूवी 2017 में रिलिज हुई थी IMDV रेटिंग पर इस मूवी को 10 में से 5.8 की रेटिंग मिलती है इस मूवी ने बॉक्स ओफिस कलेक्शन में 5.8 मिलियन डॉलर की कमाये करके हमारी टॉप 5 मूवी में नमबर 4 पे अपना स्थान ले लिया है इसके बाद नमबर 3 पे है Underwater ये मूवी होरर के साथ साथ एक्शन थ्रिलर भी आपको देखने को मिलेगा तो चलिए इस मूवी की बहुत सारे लोग कैसे सर्वाइव करते हैं अपने लाइफ के साथ ये इस मूवी में दिखाये गया है ये मूवी 2020 में रिलीज हुई थी आइम डेबी रेटिंग पर इस मूवी को 10 में से 5.9 की रेटिंग मिलती है इस मूवी का टोटल बजेट 50 मिलियन डॉलर था और बॉक ये मूवी तो आपको जरूर देखने चाहिए क्योंकि ये आपको निया एक्सपिरियंस देगी तो चलिए इस मूवी की थोड़ी स्टोरी जान लेते हैं इस मूवी में एक ऐसी चूडल को दिखाये जाता है जो अमर होती है जिसे मारना किसी के बस की बात नहीं है और मूव क्योंकि उसने उसके नाक में दम कर रखा था और क्यों कर रखा था और क्यों मारना चाहते हैं वो तो आपको मूवी देख की ही पता चलेगा तो चाहिए और मूवी एक बार जरूर देखिए ये मूवी 2015 में रिलिज हुई थी आइम डेबी रेटिंग पर इस मूवी को 10 में से 6 की रेटिंग मिलती है और इस मूवी का कुल बजेट 71 से 90 मिलियन डॉलर तक था और बॉक्स ओफिस कलेक्शन में इस मूवी ने 146.9 मिलियन डॉलर की कमाई करके हमारी टॉप 5 सिरीज में नंबर 2 पे अपना स्थान ले लिया है अगर आपने इस मूवी नहीं देखी तो एक्शन के साथ साथ सस्पेंस और थ्रिलर भी देखने को मिलेगा तो चलिए इस मूवी की थोड़ी स्टोरी जान लेते हैं कहान की शुरुआत में एक ट्रेंड के पाइलोट को दिखाये चाता है जिसमें ऐसी पावर होती है कि वो किसी के शेरिन में भी घुस सबता है और इस मूवी को 10 में से 7.5 की रेटिंग मिलती है और इस मूवी का टोटल बजीट था 31.9 मिलियन डॉलर और इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में 147.3 मिलियन डॉलर की कमाई करकी हमारी टॉप 5 एक्शन मूवी में नंबर वन पे अपना स्थान बना लिया है अगर आप की कमेंट का इंतिजार करेंगे और अपना ख्याल रखिए टेक केर बाब बाई थेंक यू समच